ग्रीन वेजटेबल नगेट्स बनाने की विधी पहले तो आलू को उबाल कर उसका छिलका निकाल ले और उसे मैश या कद्दू कस करके एक बॉल में रख ले अब डाले बारिक कटे पालक जिने हमने पहले से उबाला है अब डाले उबाले हुए बीन्स मटर मगर थोड़ा दरदरा पीसे हुए इसके बाद बारिक कटा अधरक, हरी मिर्च, हरा धनिया, अब मसालों के बारी तो थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, चुटकी भर हल्दी, ब्रेट क्रम्स या ब्रेट का चूरा और स्वाधा अनुसार नमक डाल कर हाथ से इसे अच्छी तरह म बनाने हैं ऐसे, अब एक प्लेट में थोड़े उबाले हुए मूंग दाल डाल कर इस पर एक एक लोई को ऐसे हाथ से दबाए, एक एक लोई को ऐसे ही मूंग दाल पर दबा कर तैयार नगेट्स को टेल में डिप फ्राइक कर लें, करीब 3 मिनट टेल में पकने के बाद इसक आप टिशू पेपर पर निकाल लें, तैयार वेजटेबल नगेट्स को हरी चटनी के साथ खाएं और खिलाएं